Hi everyone welcome to my channel it's me Simran Sahni तो कैसे हो आप सब? रिजल्ट का वेट कर रहे हो? मैं भी बहुत ज़्यादा आप लोगों के रिजल्ट का वेट कर रही हूँ। तो बेसिकली जैसे मैंने आपको प्रॉमिस करा था कि जब भी कोई नया अपडेट आएगा तो मैं आके आपको सारे के सारे अपडेट्स दे दूंगी, because being a student and even जो मेरे ट्वेल्थ ओल्ड स्टूडेंट्स हैं, ट्वेल्थ क्लास के बच्चे तो बहुत ही बेसब्री से अपने रिजल्ट का वेट कर रहे हैं। रिजल्ट की हमें ज़रूरत है आगे अपने बहुत सारे फर्दर प्रोसीजर्स के लिए, जो हमें अपने नेक्स्ट कॉलेजेस के लिए एंड सो एंड सो चीज़ों के लिए करने हैं। तो इसलिए तुम्हारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट न्यूज़ है। एंड इवन मेरे टेंथ स्टूडेंट्स, वैसे टेंथ का रिजल्ट जिन बच्चों का आना है उनके लिए भी ये न्यूज़ बहुत इंपॉर्टेंट है। तो सारे के सारे अपडेट्स जो है कल दो दिनों में आए थे, बिकॉज मैंने दो दिन पहले वीडियो डाली थी, उसमें मुझे हम लोगों ने क्या था, चलो वेट करते हैं, सब्र का फल मीठा होता है, बट आज हमारा 28 जुलाई हो गया है और अभी तक रिजल्ट जो है गाइस नहीं आया है। तो अब आगे क्या होने वाला है, तो ठीक है, तो तीन से चार चेंजेस आए हैं अभी। सबसे पहली चीज़ तो कि ट्वेंटी जुलाई को जो CBSE की ये वेबसाइट होती है, यहाँ पे जो है एक चेंज आया है, जो इसका पैटर्न होता है वो चेंज हुआ है। तो हो सकता है आपको पता भी हो। तो पैटर्न चेंज होने का मतलब ये है कि CBSE ने मार्क्स अपलोडिंग का प्रोसेस जो है वो शुरू कर दिया है अपने लेवल पे, ठीक है। तभी जो हमारा साइट है उसमें चेंजेस आ रहे हैं। आ, फिर हमें लिंक का उसका ऑप्शन मिल जाएगा जिस दिन रिजल्ट अपलोड होगा कि हम उस लिंक पे जाके जो है अपना रिजल्ट एक्सेस कर पाए। तो भाई छब्बीस तारीख तक को तो चेंज आया है अभी, ठीक है। तो मार्क्स अपलोडिंग प्रोसेस में भी तो टाइम लगेगा। तो ट्वेंटी सेवन को भी रिजल्ट नहीं आया, आज ट्वेंटी एट है, अभी तक रिजल्ट नहीं आया। तो अब नेक्स्ट न्यूज़ क्या है? नेक्स्ट चीज़ ये है कि जिस दिन रिजल्ट आएगा उस दिन हमें एकदम से ऐसे कैसे पता चलेगा रिजल्ट आ गया है। तो जैसे लास्ट ईयर हुआ था, most of the news websites ने ये बताया है, और हो भी सकता है ऐसा, नहीं नाइन्टी नाइन परसेंट तो ऐसा ही होगा कि जो हमारे एजुकेशन मिनिस्टर जी हैं वो ना अपना जो उनका सोशल मीडिया हैंडल है वहाँ पे डाल देंगे ये न्यूज़ कि आपका रिजल्ट अपलोड हो चुका है, ठीक है। Maybe Twitter, maybe some other handle, तो वहाँ से हमें समझ में आ जाएगा दैट येस जो CBSE का रिजल्ट है अनाउंस हो गया। मे बी न्यूज़ चैनल्स पे भी हमें पता चल जाए, तो उसकी तो कोई दिक्कत नहीं है भाई, जिस दिन अनाउंसमेंट होगी वो तो पता चल ही जाएगा। बट फर्स्ट अनाउंसमेंट जो है हमारे एजुकेशन मिनिस्टर सर करेंगे। और ये लेआउट चेंज छब्बीस तारीख को हुआ था, आज अट्ठाईस हो गई, अभी तक रिजल्ट हमारा नहीं आया। अब जो एक नई चीज़ आई है, पहले टेंथ स्टूडेंट्स आप लोग वेट कर रहे हो ना अपने रिजल्ट का फ्रॉम ट्वेंटी जुलाई, बीस जुलाई हमारी लास्ट डेट थी रिजल्ट की, but then it postpone because you know कि ये जो प्रोसेस है बहुत नया है, इसमें देखो डिले होना बनता है बिकॉज ये बिल्कुल ही नए टाइप की इस साल स्कीम आई है। कुछ स्कूलों ने मार्क्स जब अपलोड कर दिए फिर उनको मॉडरेशन करने के लिए बोला गया, तो डिले होना इट्स ओके, ठीक है। बट ये है हम अपडेटेड रहे जिससे कि कम हमें वो बेचैनी सी हो कि कब आ रहा है रिजल्ट, ठीक है। तो पहले क्या था, टेंथ के रिजल्ट का हम वेट कर रहे थे बाय ट्वेंटी जुलाई, और अब जो है थोड़ा सा चेंज देखने को मिल रहा है। जितनी भी मैंने न्यूज़ वेबसाइट से कल शाम से लेके अभी तक मैं बार बार चेक कर रही हूँ कि कंफर्म कुछ हो जाए, बट येस अलग अलग न्यूज़ चैनल्स पे ये थोड़ा बहुत हमें हिंट मिल रहा है क्या कि हो सकता है इस साल भी जो है ट्वेल्थ का रिजल्ट पहले डिक्लेयर हो जाए एंड टेंथ का रिजल्ट बाद में डिक्लेयर हो। क्यों? Because as per the trends, जैसे पुश्तैनी हमारी प्रथा चलती आ रही है ना कि पहले बारहवीं का रिजल्ट आता है फिर दसवीं का रिजल्ट आता है, हो सकता है इस साल भी ऐसा ही हो। एंड एक जगह पे तो बिल्कुल कंफर्म लिखा हुआ है that twelfth students आपका रिजल्ट जो है इकतीस जुलाई से पहले आ जाएगा। तो भाई इकतीस जुलाई में कितने दिन रह गए अभी? बहुत कम दिन बचे, आठ टू ट्वेंटी एट ही है। तो कल आ जाए, परसों आ जाए या थर्टी फर्स्ट को आ जाए, ये लिखा हुआ है इकतीस जुलाई से पहले आ जाएगा। तो हो भी सकता है, नहीं भी हो सकता, ठीक है। तो twelfth students, all the twelfth students जिन्होंने अभी तक अपने रिजल्ट के लिए Digi locker पे जो है अपना अकाउंट नहीं बनाया, वो जाके बना सकते हैं। मैंने रिसेंट वीडियोज़ में एक बार जब टेंथ रिजल्ट का बताया था, उसमें मैंने Digi locker का पूरा प्रोसेस बता दिया था कि आप कैसे अकाउंट बनाओगे। जो Digi locker है ना, उसने अपने ट्विटर अकाउंट पर भी जो है एक पोस्ट डाला था कल ही, आ, कल डाला था या परसों डाला था कि जो है ट्वेल्थ के बच्चे साइन अप कर ले। और ट्वेल्थ स्टूडेंट्स आपके लिए तो बहुत ज़रूरी है, आप साइन अप करो, अपना अकाउंट क्रिएट करो जाके Digi locker के ऊपर, वहाँ से आपको आपकी marksheet, T C, transfer certificate जो है, माइग्रेशन सर्टिफिकेट और तुम्हारा काफ़ी सारे जो सर्टिफिकेट्स हैं, तुम्हारी मार्कशीट जो है वो Digi locker पे तुम्हें डिजिटली मिल जाएगी, ठीक है। तो twelfth students, all the twelfth students अपना जो है साइन अप कर लो Digi locker पे, बहुत ईजी सा उसका जो है प्रोसेस है। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मैं उसकी जो लिंक है वो पेस्ट कर रही हूँ एंड I tab में भी कर रही हूँ, ठीक है। तो आप लोगों का जब आपने चलो चेक कर लिया C B S E dot net इस वाली वेबसाइट से, बट स्टिल अपने फ़ोन में रखने के लिए digi locker is a very safe app, आप उसको डाउनलोड करके उस पर अपना अकाउंट बना लो, ठीक है। तो आई टैब में और किसी टेंथ वाले बच्चे ने भी अगर नहीं दिया है तो वो भी जो है अपना अकाउंट बना लो, ठीक है। तो अभी क्या न्यूज़ है, इनफैक्ट एक जगह पे मैंने ये भी पढ़ा है दैट अगर हो सकता है ट्वेल्थ का रिजल्ट पहले आए तो माइट बी पॉसिबल कि टेंथ का रिजल्ट जो है वन अगस्त तक आए, समझ गए। तो इलेवन स्टूडेंट्स अभी जो बहुत ज़्यादा अपने रिजल्ट के लिए they are very excited, they are not able to focus on their eleventh studies, तो तुम भी ये समझो कि भाई अगर एक अगस्त आया, क्या पता एक अगस्त से पहले आया, क्या पता एक अगस्त के अगले दिन आए, तो इसीलिए just leave this thing. Twelfth वाले स्टूडेंट्स के लिए तो चलो है कि उनको आगे अपने कॉलेज के लिए they are excited, they have want their result very जल्दी वाला, बट तुम लोग क्या है, तुम अपने इलेवन की स्टडीज़ करो, don't worry, but Digi locker पर अपना अकाउंट बना के रख लो बिल्कुल, कि जिस दिन रिजल्ट आएगा CBSE से चेक भी कर लिया तभी तुम्हारे फ़ोन में सारे के सारे जो मार्कशीट्स हैं, माइग्रेशन सर्टिफिकेट जो भी आप लोगों को मिलेगा वो हो तुम्हारे पास में। तुम्हारी तो मेन मार्कशीट ही होगी ना टेंथ रिजल्ट की, तो इसलिए Digi locker पे तुम भी बना लो। किसी नए बच्चे ने अभी अगर ये वीडियो नहीं देखी थी Digi locker वाली तो आई टैब में लिंक गिवन है। अब बात करती हूँ रोल नंबर की, तो CBSE ने सारे स्कूलों को जो है इंस्ट्रक्शन दे दिए हैं कि स्कूल वाले बच्चों को रोल नंबर दे दे।
ट्वेल्थ के तो कई स्टूडेंट्स के पास रोल नंबर होगा, क्योंकि हमें प्रैक्टिकल एग्जाम्स के लिए रोल नंबर मिलते थे, तो इसीलिए जिस बच्चे ट्वेल्थ के पास भी रोल नंबर नहीं है, go and ask your school for your roll numbers. And tenth वाले बच्चे भी, अभी भी रिसेंट वीडियो में भी मुझे बहुत बच्चों के कमेंट आए थे, दीदी मुझे रोल नंबर नहीं मिला है, तो go and contact your school, क्योंकि Cbse ने ऑर्डर दे दिया है स्कूल्स को कि वो बच्चों को रोल नंबर सेंटर। ओके, तो सारे के सारे स्टूडेंट जिन्हें अभी तक नहीं मिला roll number, call your school, teacher से रिक्वेस्ट करो, जल्दी से अपना रोल नंबर मांग लो टीचर से। syllabus हमारा जो सॉरी रिजल्ट है किसी भी टाइम आ सकता है, because confirm बोला गया है दैट, uh, काफ़ी सारी जगहों पे लिखा है कि इकतीस जुलाई से पहले ट्वेल्थ का रिजल्ट आ जाएगा, ठीक है। तो ट्वेल्थ स्टूडेंट्स, बहुत समय से मैंने ट्वेल्थ के स्टूडेंट्स से इंटरेक्शन नहीं करा था, तो class twelfth old students your result अभी तक यही अपडेट आ रहा है, इकतीस जुलाई से पहले आएगा, तो अपना रोल नंबर अपने पास बिल्कुल ही रेडी करके रख लो। Digi locker पे अकाउंट बना लो, because digi locker पे आपकी तो बहुत तुम्हें माइग्रेशन सर्टिफिकेट उन सबकी ज़रूरत पड़ेगी। नेक्स्ट चीज़ इज़, कई बार एसएमएस पे भी रिजल्ट आता है, तो मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में पेस्ट कर दिया एसएमएस से रिजल्ट आप कैसे ले सकते हो अपना। कई बार डायरेक्ट एसएमएस आ जाता है, तो उसकी भी इंफॉर्मेशन मैंने पेस्ट कर दिया है। तो यही कुछ अपडेट्स थे क्या कि ट्वेल्थ का रिजल्ट अब पहले आ सकता है, because last year का ट्रेंड भी है, हमेशा से ये होता रहता है। टेंथ का हो सकता है उसके अगले दिन आए, हो सकता है ऐसा कुछ भी ना हो, टेंथ का ही आ जाए पहले, बट स्टिल अपडेट्स थे तो मैंने आपको बता दिया है। Cbse की वेबसाइट के लेआउट में चेंज हुआ है, तो ऑब्वियसली हमारा रिजल्ट जो है आज से तीन से चार दिन के अंदर हमारा रिजल्ट हमारे को मिल जाएगा। तो twelfth student be excited for your result. And eleventh वाले जो हैं अभी, जो इलेवेंथ के में अपनी स्टार्ट हो गई है, टेंथ के रिजल्ट का वेट करें, उनके लिए यही एडवाइस है दैट आप लोग जो है अपनी इलेवेंथ की स्टडीज़ पे ही फोकस करो। जिस दिन रिजल्ट आएगा उस दिन हम मज़े करेंगे, पार्टी करेंगे, लाइव आएंगे, डिस्कशन करेंगे आपके रिजल्ट के ऊपर, बट तब तक के लिए आप अपनी पढ़ाई करते रहो। ओके, तो class 11 students, as I am saying, focus on your studies. आप लोगों की सारी की सारी videos class 11 English full syllabus is there on my channel, मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक प्रोवाइड कर दिया। आप इंग्लिश के सारे चैप्टर्स पढ़ो, जो टर्म वन टर्म टू का syllabus है वो भी मैं क्लैरिफाई कर दूंगी, वो चेक करो। आप अपना syllabus एक जगह पे नोट डाउन करके रखो। साथ ही के साथ history की वीडियोस का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया है, political science की वीडियोस का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया है। अब हम एक से दो दिनों के अंदर क्लास 11 स्टूडेंट्स आपका एमसीक्यू मैराथन स्टार्ट कर देंगे, जिसमें हम एमसीक्यू क्वेश्चंस पे फोकस करने वाले हैं तुम लोगों के लिए, and chapter explanation videos also. Okay, so stay tuned. And अब अगर आप लोगों को इंस्टाग्राम से नोट्स चाहिए, ओके, डिटेल एक्सप्लेनेशन नोट्स, आप वो तो टर्म टू में आएंगे, बट अभी भी टर्म वन के लिए हमें समरी की ज़रूरत होगी और आप लोगों को एमसीक्यू क्वेश्चंस की ज़रूरत होगी, वन वर्ड क्वेश्चन आंसर्स की ज़रूरत होगी। तो उसके लिए मेरी इंस्टाग्राम आईडी का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में गिवन है। मैंने क्लास इलेवेंथ के सारे चैप्टर्स अपलोड करने का प्रोसेस स्टार्ट कर दिया है। मैंने अपने इंस्टाग्राम आईडी पे पीडीएफ्स डाले हैं, तो आप वहाँ से उनको डाउनलोड करके उनकी पिक्चर्स क्लिक करके प्रिंट आउट निकलवा सकते हो एमसीक्यूज़ का। So if you are on Instagram, description box में लिंक गिवन है, you can go and check out my Instagram ID, वहाँ से आपको सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी एंड सारे के सारे आपको Portrait of a lady is there, English के काफ़ी सारे चैप्टर्स का डाल दिया है, जिनका भी नहीं होगा उनका मैं थोड़े समय में अपलोड कर दूँगी। So now I am ending this video.
Okay okay.
अगर अभी भी आपको अपने इस प्रोसेस से रिलेटेड कोई भी क्वेरी है, कोई क्लास ट्वेल्थ का स्टूडेंट भी है, ओल्ड स्टूडेंट भी है, आप लोगों से तो बहुत दिन हो गए इंटरेक्शन करे हुए, अगर आपकी भी कोई क्वेरी है तो you can tell me down in the comment section. कोई प्रॉब्लम आ रही है आपको, you can tell me down in the comment section. And yes, roll number जिस पे अभी तक नहीं है, go and ask your roll number, go and confirm your roll number and don't forget to create your account on the digi locker. Description box में मैं आप लोगों के लिए Digi locker का जो लिंक है वो भी पेस्ट कर रही हूँ, प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लो। App one is the best one, ठीक है। मैंने रिसेंट वीडियो में ऐप वाले का ही एग्जाम्पल देके समझाया था, तो ऐप वाला बेस्ट है, ऐप डाउनलोड कर लो, वहाँ से बिल्कुल एक्सेस कर पाओगे आप। एनी टाइम गेट स्टार्टेड करके उसका अकाउंट बना लो। अकाउंट की वीडियो गिवन है। ट्वेल्थ वाले जिन्होंने नहीं बनाया था Digi locker अकाउंट, जल्दी बना लो। इलेवेंथ वालों को तो मैंने पहले ही बनवा दिया था। ओके, तो with this I am ending this video. If you have any queries you can tell me down in the comment section. And now I will meet you in the next video. Hopefully next video हमारी कौन सी हो, होपफुली हमारी नेक्स्ट वीडियो वो हो जिसमें मैं आपको बिग अनाउंसमेंट करके आपका रिजल्ट बोलूँ कि जाओ जल्दी से जाके C B S E dot net पे अपना रिजल्ट चेक करो, रिजल्ट आ गया है। तो लेट्स प्रे कि अच्छा सा रिजल्ट आए हमारा एंड रिजल्ट अब जल्दी से आ जाए। So bye bye and take care.